सो गाइस, मेकअप में सबसे इंपॉर्टेंट है eyebrows को फिल करना, तो आज वही सीखेंगे हम लोग। सबसे पहले मैंने आइब्रो रूलर यूज़ किया और दोनों eyebrows का आपको सबसे पहले लेंथ मेजर करना है, ठीक है। तो आप देखोगे एक आइब्रो मेरी थोड़ी सी छोटी है दूसरे आइब्रो से, तो अगर आपके पास ये आइब्रो रूलर है तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पता चल जाएगा। और फिर ऐसे आप लोगों को मेजर करना है विड्थ, मतलब कितने थिकनेस कितनी है, दोनों eyebrows की थिकनेस सेम है या नहीं। एक बार थिकनेस देखा, लेंथ देखा, उसके बाद हम लोग फिलिंग अभी स्टार्ट करेंगे। सबसे फर्स्ट पॉइंट होता है आपके नोज़ के ब्रिज के वहाँ से आपका फर्स्ट पॉइंट होता है आइब्रो, जहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट आपको समझ में आ गया। सेकंड पॉइंट होता है आपके नोज़ के टिप से आपके आईबॉल को कट करते हुए, ये सेकंड आपके आर्च का पॉइंट होता है। तो यहाँ पे एक पॉइंट करेंगे ऊपर और नीचे दोनों साइड में। और फिर जो थर्ड पॉइंट होता है वो होता है आपके नोज़ के एंड से आँखों के कॉर्नर को ऐसे कट करते हुए जाता है ऐसे एंड में, ओके। तो अगर आपके आईब्रो शॉर्ट है तो आप लोगों को ये थोड़ा सा वो वाला पार्ट भी थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ेगा। उसके बाद देखो फिलिंग के टाइम पे नीचे का जो पॉइंट था वो ऊपर वाले पॉइंट के साथ ज्वाइन हो रहा है, तो ये न्यू स्टाइल है eyebrows फिल करने का। गाइस, हम लोग पहले नीचे का पॉइंट नीचे ही ज्वाइन करते थे, बट अभी जो ऊपर आर्च का पॉइंट था ना उसके साथ मैंने ज्वाइन किया है नीचे। फर्स्ट पॉइंट आप लोगों को आपका आर्च का पॉइंट है ना वहाँ पे डायरेक्टली लेके जाना है और फिर उसको ऐसे फिल करना है। अभी नीचे का पॉइंट आपने ऊपर ज्वाइन किया आर्च के पॉइंट के साथ, अभी उसके बाद क्या करोगे, ऊपर का पॉइंट जो है ना वो वापस वहीं पे ज्वाइन होगा ऊपर के आर्च के पॉइंट के साथ ही, ठीक है। मतलब ऊपर का और नीचे का दोनों जो स्टार्ट के दो पॉइंट्स हैं ना वो दोनों आप लोगों के आर्च के पॉइंट के साथ ज्वाइन होते हैं ऊपर। और फिर एक बार आप वो फिल कर लोगे ना, फिर नीचे जो भी गैप है उसको आपको फिल करना होता है। अभी स्ट्रोक्स ड्रॉ करो, हेयर स्ट्रोक जहाँ जहाँ पे आपको लग रहा है एम्प्टी है, स्ट्रोक्स नहीं है, वहाँ पे आपको ये करना है। ये आर्च एकदम ट्रायंगल करने से अच्छा है कि आप थोड़ा सा उसको राउंड शेप दो, ज़्यादा अच्छा दिखता है। और फिर एंड में भी थोड़ा सा आप एक्सटेंड कर सकते हो अगर आपके eyebrows थोड़े शॉर्ट है तो। अभी हेयर का स्ट्रोक्स जैसे है ना वैसे आप लोगों को ब्रश से ऐसे ड्रॉ करना है। मैंने जेल पोमेड यूज़ किया है एनेस्थेसिया का, आप लोग फैशन फीवर का यूज़ कर सकते हो, प्रो इफेक्ट्स का यूज़ कर सकते हो, यूरोप गर्ल का यूज़ कर सकते हो। बहुत सारे आईब्रो के जेल पोमेड आपको मिल जाएंगे गाइज। और इतना याद रखो कि पीछे से ही eyebrows डार्क होते हैं और सामने का जो साइड है ना वहाँ पे eyebrows थोड़े लाइट होते हैं। तो मैं जो भी फिलिंग कर रही हूँ वो पीछे के साइड से ही कर रही हूँ। जो आगे का एक इंच इतना मतलब थोड़ा सा जो जगह है ना उसको मैं लाइट ही कर रख रही हूँ, कुछ नहीं कर रही हूँ वहाँ पे फिलिंग। और वहाँ पे हम लोग सिर्फ क्या करेंगे, स्पूली से थोड़ा सा ऐसे ब्लेंड करेंगे तो वहाँ पे एक ओम्ब्रे इफेक्ट के जैसे आ जाएगा। तो eyebrows हमेशा से ओम्ब्रे इफेक्ट में होते हैं गाइज। स्टार्टिंग देखो, स्टार्टिंग मैं सिर्फ स्पूली से जो भी कलर नीचे लगा हुआ है ना उसको थोड़ा सा ब्लेंड कर रही हूँ, that's it. वहाँ पे मैं स्ट्रोक्स ड्रॉ नहीं कर रही हूँ, तो वो क्या होगा, लाइट रहेगा और पीछे आते आते eyebrows आपके डार्क होंगे, तो फिर बहुत ही अच्छा एक ओम्ब्रे इफेक्ट के जैसे दिखता है और बहुत अच्छा दिखता है। तो ऐसे आप लोगों को eyebrows को फिल करना है। होप ये एकदम क्लियरली अभी आपको पता चल गया होगा और आप देख सकते हो कितना अच्छा दिख रहा है। अभी जहाँ जहाँ पे भी आप लोगों को खाली जगह दिख रही है या जहाँ पे आपको लग रहा है कि एक्स्ट्रा आइब्रो है, जैसे ये विड्थ थोड़ी सी कम है मेरे दूसरे आइब्रो से, तो मैं इसकी विड्थ थोड़ी सी बढ़ाऊंगी। आर्च के यहाँ पे थोड़ा सा थिकनेस ऐड कर रही हूँ मैं, इसलिए थोड़ा सा ब्रॉड कर रही हूँ ड्रॉ। तो वैसे आप लोगों को एडजस्ट करना होगा, ठीक है। अब ये हो गया। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे ये साइड का। तो अगर आप देखो कि दोनों eyebrows की शेप मेरी अलग है, एक राउंड है और एक एंगल है। ये थोड़ा सा एंगल है तो अभी इसका आर्च भी थोड़ा सा बाहर है। <laughs> तो कैसे मैं ठीक कर रही हूँ, देखो देखो यहाँ पे आँखों के बीच में से यहाँ पे होना चाहिए था आर्च, बट अगर आप देखोगे मेरा आर्च एकदम बाहर है, तो मैं उसको अभी थोड़ा अंदर मार्क करूँगी आर्च को। ऊपर और नीचे दो पॉइंट्स किए हैं मैंने, और ये एंड पॉइंट है आपका, और स्टार्ट पॉइंट आपके नोज़ के टिप के वहाँ पे होता है, ब्रिज का जो स्टार्ट है ना वहाँ से। अभी नीचे का पॉइंट जैसे मैंने बोला ऊपर के आर्च के पॉइंट के साथ ज्वाइन होता है। ये याद रखो, बहुत ही इजी टेक्निक है और बहुत अच्छा दिखता है। देखो नीचे से ऊपर जाना है, नीचे से नीचे नहीं जाना है, नीचे से ऊपर की तरफ आपको ज्वाइन करना है डॉट्स को, और फिर उस डॉट को आपको एंड डॉट के साथ ज्वाइन करना है ऐसे, ठीक है। ऐसे डॉट कर ज्वाइन कर लो अच्छे से, ओके। अभी देखो नीचे का शेप आ गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, ऊपर का जो पॉइंट है ना उसको अभी ज्वाइन करेंगे वापस उसी आर्च के पॉइंट के साथ जहाँ पे हमने नीचे का पॉइंट ज्वाइन किया था, वहीं पे उस इसको भी वहीं पे ज्वाइन करना है आपको। बस ये लाइन जब भी ड्रॉ कर रहे हो ना तब याद रखो पीछे से थोड़ा स्टार्ट होता है, ठीक है, एकदम आगे से नहीं स्टार्ट होता है, पीछे से ड्रॉ होता है स्टार्ट। और फिर आप लोगों को सेम वैसे ही हेयर स्ट्रोक सभी अच्छे से करना है, और ताकि जहाँ पे भी स्पार्स एरियाज है वो अच्छे से फिल हो जाए। और स्टार्टिंग में आपको सिर्फ स्पूली से ऐसे ब्लेंड करना है, स्ट्रोक्स या हेयर स्ट्रोक्स से ड्रॉ मत करो क्योंकि वैसे भी हमको लाइट चाहिए वो, तो जब भी आप ब्लेंड करते हो ना उससे ही वो बहुत अच्छा खासा डार्क हो जाता है। कभी आपको ऐसा लगता है ना कि आपके आईब्रो स्टार्ट से बहुत ज़्यादा ही डार्क हो गए हैं, तो आप लोग थोड़ा सा आपका कॉम्पैक्ट पाउडर, लूज़ पाउडर जो भी है अपने ब्लेंडिंग ब्रश में लीजिए। आई शेडो का जो ब्लेंडिंग ब्रश होता है ना उससे थोड़ा सा स्टार्टिंग में थोड़ा सा पाउडर लगा दीजिए, थोड़ा फेंट हो जाएगा, फिर वो अच्छा दिखेगा। ओके, देखो ये आर्च मेरा थोड़ा सा बाहर था तो मैं, मैं अंदर की तरफ मेरे आर्च को ड्रॉ किया है अभी, और थोड़ा सा इसको राउंड ये दिया है। अभी लिफ्ट जो है मुझे जहाँ पे चाहिए वहाँ पे मैंने दिया है। नेचुरल लिफ्ट क्या हो गया, इससे अभी छुप गया है। तो ऐसे ही अभी इसको और मैं फिल करूँगी नीचे से भी। अब जितना चाहिए उतना थिक कर सकते हो, नीचे से इसको एक्स मतलब विड्थ ऐड कर सकते हो।
तो I hope ये एकदम क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा। गाइज़ अगर कुछ भी क्वेश्चन है तो आप लोग नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना। आईब्रो फिलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मेकअप का लुक तभी आता है जब आप eyebrows को अच्छे से फिल करोगे। तो गाइज़ ये रहा मेरा फाइनल लुक रेडी होने के बाद। तो अगर आपको अच्छा लगा आज का वीडियो तो लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को। और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care, love you all.